देरा सामला रंग, साफ सुत्रा और गोरा करने का पेहतरी इंचरीका बताएंगे ये कलवंजी के डाने हैं मेरे पास जैसा कि आप देख सकते हैं ये साबत कलवंजी है तो इसका आमें चाहिए पाउडर यनि इसको आपने अच्छी तरह से पीस के क्रैंट करके सुर्मे की तरह पाउडर कर लेना ये दाने दर नहीं होना चाहिए क्या देख रहे हैं बिल्कुल पाउडर बन चुक है कच्छी कलवंजी को आपने अच्छी पीस लेना है कि एच चमच कलवंजी का पाउडर है मेरे पास और इसमें मैं एच चमच शहद का मिलाओंगी चीक हो गया इन दोना चीजों को हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है अगर यह कलवंजी आपकी दानेदार हुई तो इसको अप्लाइ करने में प्रॉब्लम होगी यह बिल्कुल इस्ताव से पाउडर होना चाहिए ताकि इसको अप्लाइ करने में हमें आज सानी रहे और इसका में रिजर्ट अच्छा मिले एक कलवंजी से मतलिक हैं पहले भी वीडियो अप्लोड कर चुकि आप लोगों के लिए जिसमें गहरे साने रंग को बुरा करने का तरीका बताया गया था उसका तरीका कुछ और था और यहां में आपको लाइक करके दिखाऊगी अब मेरे पास थर्ड इंग्रीडेंट जो है वो है मीठा सोटा, यह तकरिबन मैंने आती ती-सपून से भी कम यह वो मिलाना है तकरिबन चोत्रा ही इससा चाहिए आपको एक ती-सपून ता यह तीन इंग्रीडेंट्स सिरफ हमें चाहिए इसके बाद जो हम एक चीज चाहिए उसका भी इस टैप में कोई रोल नहीं है बस यह तीन चीज़े हैं इनको आपने मिक्स कर लेना है और आपको यह मास्क त्यार हो गया इसमें कोई टेंजन की बात terates नहीं है इसको मर्द, और्टेश् असानी िससाथ इस्तेव्यर कर सकते हैं बचें पर आप्लाई नहीं करना यह चेहरे पर अप्लाई हो जाएगए गर्दन पर आतम पोबभी का यह कोई नुश्धान, कोई साइट अपैक्ट नहीं है जितनी मقدार में मिठा सय़ा लिया है इतनी मिदार में इसक्माल कर लेने से कोई प्रॉबलम नहीं है अब सिंप्ली ये ट्यार हो गया बारी है कि मैं आप इसको अप्लाई करके दिखाऊ इसको मैं अची तरह से अपने हाथ के उपर अप्लाई कर लें जो के आपको ये दिख रहा होगा कि इसको आपने कुछ इस तरह से अप्लाई कर लें आपने चिहले पर करना है इसको बाजों पे करना है, हाथों पे, नेक पे, पाउं पे, जिसम के किसी भी से पे आप इसको असानी से दर सकते हैं लेकिन इसकी शर्थ यही है कि आपको मेठा सोडा जो है वो इतनी ही मिक्दार में लेना है ठीक हो गया, आप यह देख रहे हैं, इसको तीस मिनट आपने लगा रहने देना है तीस मिनट के बाद यह इतनी मदलब इस तरीके से चिपत जाएगा कि आप इसको रिमूव करेंगे भी तो हाथ के मदद से रिमूव नहीं होगा ठीक हो गया, आपने अच्छी तरह से ड्राय होने देना है, कोई भी नुकसान नहीं, इसमें तीस मिनट इसको लाजमी लगा रहने दे, ड्राय हो भी जाए तो भी अब मैं इसको वाश कर रहती हूँ चोटी से टिक से आपके रिजल्ट रेखिए आपके सामने है, पर हाथों पर मेंदी की वज़ा से यह आपको ज्यादा क्लियर नहीं नजर आ रहागा बट फिर रिजल्ट हमें नजर आ रहा है, यह एक दफ़ा के करने से हो गया, इसका इतना अच्छा रिजल्ट, आप जो ह करना है, बागों पर, नेक पर जहां भी अप्लाइ करना है, उचे साब साथ चोड़ा सा दर्दून का तेल लेजिए और इससे आपने मसाज करना है, और ले होगी आपकी यह रेमेडी पूरी और आपकी वाइटनिंस, आपकी वाइटनिंग सामने आगे गा, तो इससे आप पर भी अप्लाइ करेंगे, आपको इंस्टेंट रिजल्ट मेलेगा, यह रेमेडी इसलिए शेयर की गएगा कि जहीं आपको जाना हो, तेशल बगार नहीं करवा सकते, पॉल्चिं नहीं करवा सकते, रेमेडी का लेट रिजल्ट आता है, यह रेमेडी आप लोगों को बावजूद इतना जबर्दस फिजल्ट इए, इतनी मैना से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना, और दूसरा यह कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे ढूंडेंगे, तो इसका हल यह है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, और इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए, इस तरह हमारे आने वाली तमाँ वीडियों जाएंगे.